Hello guys, so welcome to the Shri Ganesh IS Classes. Shri Ganesh IS Classes में आप सब का स्वागत है और फिर से हम अपने Current Affair के सेशन के स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें अपना जो टॉपिक है 15 जुलाई का इसमें पहला जो टॉपिक है वो ये कहता है कि Needs for Changes Anti-Defection Law मतब जो Anti-Defection Law है उसमें कुछ Changes लानी की बात कहीं जा रही है और ये बात कहा है Leader of Opposition है Goa Legislative Assembly के वो ये कहते हैं कि वो एक Private Member Resolution लेके आए है ताकि Central Government को Recommend कर सके कि आप Address करिए जो Various Issues हैं Anti-Defection Law को लेके तो बहुत सारे Issues जो चल रहे हैं कि कभी Anti-Defection Law ऐसा मना जाता है कि अप्लीकेबल है कि नहीं आ है बहुत सरा ऐसा इंसिडेंट देखा गया है कभी माराष्टा के Assembly में देखी गई है कभी उत्राखंड के Assembly में देखा गया है कभी मद्यप्रदेश के Assembly में देखा गया है तो कही तरह की इस तरह की बाते होती हैं तो यह इनका पर यह कहना है कि लेडर आफ पोजिशन है जो गोवा लेजिस्टाटीव Assembly के उनका यही कहना है कि आप Anti-Defection Law जो है न उसके बारे में आप उसको एड्रेस करिए जो Various Issues है अब तो यह बात होगी तो अब बात यह होती कि Anti-Defection Act क्या है देखिए मैं आपको बताता हूँ कि होता यूँ है कि सपोस्पोस करिए कोई MP या MLA इसको अगर यह defection इसमें हो जाता है defected मतलब तब कहते हैं न defected piece है खराब piece हो गया है इसमें डिफेक्शन हो गया है इसमें बीमारी लग गया है बीमारी मतलब कि हाँ पर इसको कोई इस तरह का disease नहीं कहेंगे defection का मतलब यह कहेंगे कि वो अब MP और MLA मेभी ही indulge हो सकता है anti-party activity में इस तरह से इसको मतलब उसके क्या-क्या उसके criteria है वो mention है इसमें तो MP MLA इसमें defected हो जाता है अगर defected हो जाता है अगर सपोस करेगी मतलब कि अगर उल्टे सिदे काम करने लगता है पार्टी के गेंस्ट है ना तो उस defected piece को उसको हटाने के लिए या फिर इस तरह की काम को रोकने के लिए उसके लिए anti-defection एक एक्ट मनाया गया जैसे होता था आया राम गया राम मतलब कि सपोस कर यह कोई MP MLA है और सुबह वो था BGP में है ना साम को किसी भाई का फोना या सपोस करो कि NCP से सरत पवार वाली पार्टी से और उसने डील कर लिया कि नहीं अब तो मैं बीजेपी का मेंबर था लेकिन मै केरला में उन्हें कुछ ऐसा कहा था तो केरला वालों ने केरला की कॉंग्रेस ने उनके उपर एलिगेशन लगाया कि आप दीजेपी को फैबरावल करते हैं आप एंटी पार्टी एक्टिवीटी में है तो एंटी डिफेक्शन इसलिए बनाया गया ताकि कोई भी MP या MLA अ इसको 10th schedule में जो 10th schedule है Constitution of India का उसमें इसको साविल किया गया और इसको Anti-Defection Act भी कहते हैं यह 52nd Amendment Act के तहत आया था याद रखिएगा 52nd Amendment के तहत आया था 1985 में जिसमें यह बताया गया कि Disqualification किस Grounds के basis पर हम Disqualify कर सकते हैं तो कुछ Grounds बनाया गया है इसमें पहला Ground यह था कि सब्सक्राइब कोई एक Elected Member है और Voluntarily वह Give Up कर देता है अपनी Members को जिस Political Party से वह मतलब है उसमें है अगर वह Give Up कर देता अगर वह छोड़ देता है तो वह Defected हो जाएगा Voluntarily मतलब खुद से कहता है कि नहीं मुझे तो Congress से मजा नहीं आ रहा है मैं BJP में चाहूँगा है तो वहां पर उस पर Anti-Defection Act लगाया जा सकता है दूसरा चीज यह होता है कि अगर माल लिजे कोई Elected MP है और वो वोट नहीं करता है पार्टी के Guidelines के अनुसार किसी भी House में पार्टी के Direction के Against अगर कर रहा है वो या फिर परहेश या Abstent रहता है या फिर देता ही नहीं है तो भी उसके उपर इस तरह की करवाई की जा सकती है ठीक है अगर माल लो वो absent रहा या फिर नहीं रहा तो उसको cause notice देना पड़ेगा अपने पार्टी को पदर दिन के अंदर कि मैं क्यों नहीं सामिल था तो पार्टी अगर उसके अगेंस्ट अगर कुछ नहीं लाती है तो फिर उसको कहें कि उसको फिर नहीं Anti-Defection Act नहीं एंटी टे-फection Act उसके उपर लगाती है जाएगा जो चौधी चीछ है उसमें यह कहता कि अगर माल लेजे कोई nominated member है जिसे suppose करिए कि अब यह भाई साथ क्या करें suppose करिए अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी एगर ज्वाइन कर लेते हैं अगर six month expiry के बाद after the expiry of six month ठीक है तो इनके उपर भी एंटी डिफेक्शन एक्ट लग जाता है हुआ क्या कि बेंगॉल में अभी एक member थे तो वो बेजेपी ज्वाइन कर लिए थे तो उनके उपर कहा कि इनको पर एंटी डिफेक्शन लगाओ बेंगॉल की MP है उनका नाम तो अगर कोई any nominated member joins any political party after the expiry of six month ठीक है यह as per 1985 act defection यह भी दिखा गया कि समाल कि कोई party है और उसके एगर one third member party के one third member suppose करें किसी और party की जाके सामील हो जाते हैं तो उसको defection नहीं माना जागा उसको merger माना जागा लेकिन 91st constitutional amendment act जो 2003 था उसने यह प्रावधान को change कर दिया इसको amend कर दिया इस ग्राउंड को और उसने कहा कि पूठ हड़ जब तक नहीं होते हैं किसी भी party के favor में तब तक उसको merger करार नहीं दिया जाएगा और जो कि eyes of law के अंद्रगत होना चाहेगी उसके बाद जो member जो disqualify होता है वो election लड़ सकता है from any political party या फिर किसी से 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 नहीं होस में तो यह भी एक चीज होती है अब यह बात हती है कि कौन decide करेगा की वो MP या MLA डिस्क्वालिफाई है की नहीं है तो वो करेगा उसी house का speaker या chairman ठीक है जैसमाल यह parliament तो parliament में आपके chairman कौन होते है वाइस प्रसिटेंट होते है रासवा में है ना ठीक है और speaker house में होता है तो यह ही decide करेंगे की कौन डिस्क्वालिफाई होगा और कौन नहीं होगा और एक और चीज़ यह subject to judicial review है अगर माल लोग कि किसी member को लागा कि नहीं मेरे साथ गलत किया गया है तो वो कोड पहुंच सकता है कि आप इसका रिदू करें वो जाके अपील कर सकता है तो यह subject to judicial review भी है अब anti-defection law के लिए क्या-क्या issues है यह means के points से या फिर आलसर राइटिंग के हिसाब से बढ़ा अच्छा है in fact जानने यो यह भी बाते हैं तो इससे क्या होता है यह कि अंडर्माइन करता है representative democracy के इसे suppose करिए कि जीस्टी एक्ट आया है है ना जीस्टी बेल आया तो suppose करिए कुछ मेंबर्स दूसरे पार्टी के हैं उनको अच्छा लग रहा है और उसकी खुबिया लग नहीं है लेकिन वह भी अपने पार्टी के दबाव में आकर वह इस काम को नहीं कर पा रही है तो एक तो उनका इंडिपेंडेंट डिसीजन पे भी सवाल निशान खड़ा होता है यह वो सिर्फ पार्टी के ही गाइडलेंज को फॉलो करती है है उसके बाद से सपोस्ट करिए कोई एक वाटर डिस्टूब चल रहा है किसी तो स्टेट के बीच में और किसी एक पार्टी में सॉल्व करना चाहती है लेकिन अपने पार्टी अपोजीशन पार्टी है जो MP MLA है वो रूलीम पार्टी के अपोजीशन में है वो चाहता है कि यह होए लेकिन अगर उसकी पार्टी कहते हैं नहीं तो मैं इस पर सबोर्ट नहीं करना है तो कहीं न कहीं उस छेत्र से जहां से आता है वो उसके लोगों के लिए भी एक अपमान की बात होगी कि यार तुम हमार जगह से इलेक्ट होके गए हो तुम हमारा काम नहीं कर रहे हो तुम उसे पार्टी का सुन रहे हो तो यह कहीं न कहीं लेजिसलेचर को भी अंडर्माइन करता है MP और MLA की जो परसनल उनकी जो इंडिपेंडेंट थौट है उसको उपर भी एक प्रेसर क्रियेट करता है परल कुछ esa visio твор करने कर्देगा तो Supreme Court ने ट्राइ किया है इस चीज को कई बाद की जो रूलिंग स्पीकर गता है उसको तीम हॉक्र नight महींतर रिसाइड़ करणा पड़ेंगा की वह है मैदे इसे कोई जो उसमें था कि टू थर्ड मेंबर जो है स्प्लीट अगर हो जाते हैं सब्सक्राइब तो किस ग्राउंड पर मर्ज हो रहे हैं उसके बारे में कुछ इस तरह का नहीं बताया जा तो कोई स्प्लीट का रिगोनिशन भी नहीं दिये गया अब प्रपोज चिंजिस क् इसमें प्रपोज जिंज है कि ऐसे मैंटर डिरेक्ली रेफर किये जाएं हाई को और सुप्रीम कोड को टीक है फॉर एन एक्स्प्रेस जज्ज्मेंट विट परियोड उप 60 देज में कि वह एंडिटिफेक्शन लाव अप्लीकेबल है कि नहीं है दूसरा आप्शन यह है कि इसका मतलब यह नहीं है कि वह एसा भी होना चाहिए वह फिर जाके चुनाओ लड़े ऐसा थोड़े हो कि एंटिटिफेक्शन हो जाए मतलब विडिए उसको इलेक्शन लडवाई है वहां से उस जगह से तो यह एक है उसके बाद इस चैंजिस इन्वाइल्स द नीड़ और इलेक्टर रिपर्जेटीव कि अब यह भी है कि इन्वास करेगा कि जो एकर रिपर्जेटिटीव है वह एकाउंटर रिस्पोंसिबल अपने पॉब्लिक जहां से इलेक्ट हो क्या आते हैं वहां के लिए एक पार्टी के लिए तो यह भी एक बात इसमें प्रपोस चेंज म आपके नहीं चल रही है, यह सब सब चारी है, इस सब सारी चीज हैं आपके, नेक्स टापिक आता है कि infrastructure facility for judiciary, अब देखें, judiciary का भी एक अपना infrastructure है, मालेजे कहीं भी court है, उसके building तो बननी चाहिए, जजजेज और बैठने के लिए रूम चाहिए, वक्कीलों के लिए भी एक हॉल होना चाहिए, बट कई सारे कोट में अगर आप विजिट करें तो कोटों की हलत इतनी खराब है कि धूल एक मुवी में भी दिखाया गया जॉली लेलवी में किस तरह से कोट की स्थिति है उसकी तो इन सब चीज़ को देखते हुए जो यूनियन गवर्मेंट है उसने एप्रूफ किया है कि जो सेंट्रली स्पॉंसर्ड स्कीम है डेवलेप्मेंट फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर फेसलिटी फॉर जुडिसरी उसको फॉर्दर फाइफ हीर्स के लिए बढ़ा दिया जाए और 9,000 क्रोड रुपए उनको दिया जाए फाइफ एर्स परियेट हैंकि 2021 से और 2026 तर इस परियेट को निधारिद किया गया है तो पचास करोड जो है इसमें ग्राम नायाल स्कीम के तहर दिया जाएगा जिसमें जो की नेशनल मीशन फॉर जस्टिस डिलेवरी एड लीगल रिफ़र्म में आता है ठीक है अब यह बात आती है यह ध्यान रखिएगा यह सेंंटरल इस्पॉन सेंटर रिफिय मैं ही मतलत कि इसमें 6040 का रेश्यो होता है सेंटर की बीज बीच में ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा स्टेट सेंटर देगा और अगर इस में पैसा देता है Union Government ने 2011 में किया था जून 2011 में इसका objective था कि जो access to justice को खुब बढ़ाईए reduce हो जिससे case का delay है अपने यहां पता है pending cases कितने हैं तो उसको खत्म करने के लिए कि justice जल्द से जल्द मिले enhance कीजिए accountability को structural change करके तो यह सब सारी चीज़े हो गई अब यह जो CSS है development infrastructure के लिए अभी का नहीं है 1993 और 1994 में आया था तो इसके तहद बहुत सारे court बने residential units बना district officer, district officer, subodate court के officer के लिए hall हो गराभी बना, toilet हो गराभी बना, digital computer tool भी बना उसके वाद एक upgraded नया विकास 2.0 web portal तयार किया गया मतलब कि अम महलने जे की infrastructure में तो digital infrastructure भी हो गया तो digitalize भी करिए अब कोवीट के period में क्या हुआ कि supreme court और high court और बाकी बहुत सारे courts जो है वो अब online जो case चल रहा था online hiring हो रही थी तो यह भी एक important step है तो नया विकास 2.0 web portal को load launch किया गया जो कि mobile application भी use किया गया जिससे physical and financial progress CSS का देखा जा सके अब एक सबसे gram नयाले क्या होता है gram नयाले यह होता है कि इसको village court करते है मतलब गाउं के level पर यह court होता है जो कि gram नयाले act 2008 के तहता है जो कि SPD और easy access for the justice system को rural area of India में यह प्रोवाइड करता है अब गाउं में तो बहुत सारे किस होते है कोई खेत है माल लीजे यहां बीच में माल यह दो भ होगा और यह याद रखी का यह जो act था second October 2009 को यह कादी जैनती के मौके पर jurisdiction अब इसका क्या है इसका jurisdiction जो है gram नयाले का यह ओफर एंड एरिया होता है स्विसिफाइड होता है जो कि state government बताती है और consulate करती है respective high court से high court से पूछ के और state government decide करती है कि यह नयाए gram नयाले का jurisdiction कह हां तक होगा यह ऐसा मोबाइल कोट भी function करता है जैसे माली जै किसी गाओं में गया रुपन से court establish हुआ इस सिस्टम तयार किया यह यह तैंट लगाया बस सुनवाई शुरू ऐसा भी हो सकता है इसलिए इसको मोबाइल कोट भी कहते है और याद रखिए कि सिविलियन केस औ दोनों के दोनों इसमें सुनवाई होते हैं इसकी मोनिटरिंग भी की जाती है जो कि ग्राम नयाले कोटल से की जाती है अब कुछ issues related है जो डिसरी इन इंडिया का एक तो हमारा जो प्रोपोर्शन रेसियो है जैसे और और प्र पब्लिक के बीच में वह बहुत कम है ठीक है तो रेसियो जो है अपका 50-70 judges per million people है मतलब कि दूसरे कंट्री में और इंडिया में 20 judges हैं मतलब सोची कितना बड़ा difference है per million heads मतलब कि अगर बाल लिजे एक लाख लोग है तो सिर्फ 50 judges हैं वहाँ पे दूसरे कंट्री में और इंडिया में 20 judges हैं तो इंडिया में तो population ऐसी ब virtually court तो चलाया लेकिन technology कहां है कहां नहीं है बहुत सरा एक larger issue create हुआ ठीक है तो यह सब भी चीज़ें college system को भी लेके बहुत दिकत है अब हम next आते हैं अपने topic edges का नाम है अच्छा इसका wave forward देख लेते हैं कि CSA system को increase करिए well equipped court hall बनाए कि मतलब लोगों को अच्छा लगए कि ह अच्छा है system अच्छा है अब US का court और सिखनापूर का court और इंडिया का court देख लेज़े हैं ठीक है residential judges को अच्छी residential accommodation दीए सेट करिए digital computer rooms को improve करिए digitalization को paperwork को reduce करिए यह भी एक है एक प्वाइट पेपर जितना उसे पर उतना इसको reduce करिए और online system सब्सक्राइब करें कि सारा चीज आप online feeding करें यह सब सारा चीज कोड करें जैसे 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 बाड़ा फाइल देकर नहीं बैठने की चोड़ पड़े तो तुरह से मोबाइल में अपने टिक करें या फिर जोगी उनको प्रवाइट गिया जासे इस्टम उसको टिक किये किस का स्टेटस चेक किये और उनको पुर्णा जो जज़ज्मन दिया था उसको चेक किये तो वो तुरह से बहुत effective होता है तो यह सब चीज हो सकती है ग्र वैसे भी एक तरह का एक एक्जाम बनाया जाए जो काफी जिसमें यूनियन लिए जजिस की भी बहाली हो तो इस तरह का भी एक सिस्टम हमें बनाना चाहिए यह भी हम फेफर में दे सकते हैं ठीक है अब दृष्टी वालों में तो नहीं दिया लेकिन मैं अपने करफ से से के ज लाइव स्टॉक के लिए जो लाइव स्टॉक मनतली होता जैसे गाए भेस हो गहीं बकरी से बच्डे हो गाए हो तो यह व्याईव स्टॉक के लिए स्पेशल पैकेज जो सरकार रिलीज की है और यह जो सिसीह एं कैब्नेट क्मीटी और निइकनावांए इसने एप्रूब किया है कि इंप्लिमेंट करिए आप स्पेशल लाइव स्टॉक सेक्टर पैकेज का तो इसके कुछ की पॉइंट्स है इसका में उद्यस से है कि लाइव स्टॉक सेक्टर है जिसमें एनिमल हस्बेंट्री को ज़्यादा रिमिनेट्रिव करो 10 क्रोर फार्वर इसमें इंगेज है ठीक है तो इसके ग्रोथ को आप मजबूत बनेंगे ज्यादा ज्यादा पैसे ज्यादा आप मिले किसानों को भी मिले ठीक है आर एंडी में खर्च हो लाइव स्टॉक के जो ब्रीड है उसकी इंप्रूब्मेंट हो इस तरह की चीजे मार्केट सिस्टम क इंप्रूफ किया जाए तो टोटल एमाउंट इस सेंटल गवर्मेंट इस पे नाइन एट जिरो जिरो करोड रुपे खर्च करेंगी हां तो यह याद रखेगा 900 करोड रुपे खर्च करेंगी लाइव स्टॉक डेवलेप्मेंट के लिए फॉर नेक्स्ट फाइफ यह यह सब्सक्राइब कि दो हजा चपविस्त है ठीक है पचपन सो करोड इसमें यह भी है कि आउटसाइड से इंवेश्मेंट किया जाएगा इस सेक्टर में और इसमें इंक्रूड होगा इंवेश्मेंट पाई स्टेट गवर्मेंट इस्टेट कोपरेटिस फाइनेंशल इंस्ट अब बहुत सारे स्कीम को मर्ज कर दिया गया जैसे पैकेज जो डिजाइन किया गया था, रिवाइज किया गया यह री अलाइन किया गया वारियस कंपोनेंट इसके डिपार्प्रम्ट ऑफ अफ एन मला हस्वंड दिय इंश्ट फाइफेहर्स के लिए इसको दिया गया plein ठी इसको three broad category में इसको divide किया गया, ठीक है, डीजिस वाला जो है, उसमें एक जगह आपने कर दिया, है ना, उसके बाद infrastructure को, development effort को आपने एक जगह कर दिया, तो ये सब सारी चीचे इसमें कुछ merger की गई है, ठीक है, separate separate three broad category में उसको divide कर दिया, ठीक है, अब इसका impact यह होगा कि र कहते हैं ना, देशी गाय के दूर पीने से ज़्यादा, आप ज़्यादा healthy रहते हैं और ज़्यादा आपको उसमें energy भी मिलती है, उसके बाद से national program for a dairy development, जो है, इसकी में, इसको target किया गया है, कि 8900 bulk milk coolers establish करो, जागी coolers cool रहेगा, तो दूर ज़्यादा सज्यादा उसको हम आपने बात कहें, तो 55% अपना जो rural population है, जो ग्रामिट population का जो livelihood है, वो animal husbandry dependent है, economy survey ये कहता है, कि 24.32% 2014-15 से जो GDP में, यानि कि जो gross value added में, आपका agriculture और allied sector में जो इसका contribution है, वो 24.32% से 28.63% हो गया 2018 में, मतलब ये 4% के लगबग आज़का से इसकी बढ़ुतरी होई गया, ठीक है, और इंडिया सबसे ज़्यादा highest life stock honor है वर्ल्ड का, उसके बाद चाइना है, और इंडिया सबसे बड़ा consumer भी है मिलका, ये भी याद रखियेगा, consumer भी है, producer भी है, अभी हमने 20th life stock census किया था, इसमें बताया गया कि जो total life stock population है, वो 5.78 million है, ठीक है, और इसमें 4.6% increase दिखाया गया है, 2012 वाले census से, ठीक है तो, ये भी एक याद रखियेगा, अब आता है कि national life stock mission क्या है, national life stock mission launch हुआ था 2014-15 में, और इसका main उद्य से था कि quantitative और qualitative improvement गया जाए, live stock production system में, उसके बाद से scheme implement हुई थी, इसके सब scheme भी हैं कुछ, जैसे white revolution, राष्ट्य, पसू, ध अधन, विकास योजना, ये प्रैल 2019 में इसको launch किया गया था, और इसके कुछ सारे sub machine जो अपके हैं, जैसे live stock development हो गया, pig का हो गया, feed and fodder हो गया, skill development में, इसमें कुछ, इसमें करने की बात हो गई, अब जो next अपना आता है, important वो national I use mission आता है, I use mission यानि कि I use ministry के तहत आता है I use ministry के तहत, ठीक है, I use ministry का ये, उसमें ये कहा गया कि government है, डिसाइट किया ही, कि national I use mission को, जो की central, centrally sponsored scheme है, इसको 2026 तक करिये, अभी देखे, जितना भी CCA का decision हुआ है, वो सब 5 years के लिए almost ये रो किया है, है ना, तो इस, अब ये होता क्या है, I use होता क्या है, कि जो traditional method है, non conventional method है, मतलब कि आयरुवेद हो गया, ठीक है, फिसे जो देशी उपचार हो गया, ये सबसे सारी चीज़े होगी, फिसे युनानी हो गया, हेमोपैथी हो गया, ये सब I use में आता है, तो इसको इन्होंने बात की, तो इस ये कहा रहे है कि, I use sector है, इसको national I use mission को और ज़्यदा पर spread कर रहे है, ताकि लोगों को पता लगए कि अभी कोर्णा में हुआ ये कि बहुत साजे लोग different different आयरुवेदिक चीज़ का यूज करने लगे, हना, अभी रायस्थान गवर्मेंट ने, कल के newspaper में था, हिंदू में था, कि रायस्थान गवर्मेंट इंकरेज कर रहे है कि Department of IUs, जो था कि, जो की Ministry of Health and Family Welfare में था, उसको 12th, जो की 12th 5-year plan में implement हुआ था, उसको इन्होंने Ministry of IUs बना दिया, 2014 में, ठीक है, तो ये एक create care न दरमोधी आते हैं, इसकी में को expand किया गया, holistic health इसको और बढ़ावा देने के लिए, मिसंथ को address करा जो भी gap था, health services through supporting the efforts of state duty, इनको जाज ज़्यदा services, education दे रहा है ना, हाथ लंग एरिया में पहुंचाओ, अब IUs mission के भी कुछ component है, IUs service, ये बहुत सारे कुछ flexible component है, है ना, तो IUs service जो है, जैसे IUs educational institution हो गया, quality control of, जो आयोधा, सिद्धा, यूनानी, होमेपैथी, इनकी हो गई, तो इसमें इतना हम न अब ये inflation data जिसमें WPI inflation को release किया गया है, अब ये WPI जो inflation इनकीड करता है, DPIIT जो release कर रहा है, office of economic divisor, ये wholesale price index अभी release किया है, तो इसमें बताया गया है कि WPI increase हो गई है, है ना, तो बताया गया है कि जून में सबसे high था 12.70%, फिर 12.94% मैं में 2021 में और रिलीज किसमें और रिल इसके बात में बात हो रही है, WPI के बारे में, तो इसका reason मता रहे है कि low base effect था, अब ये base effect क्या होता है, ये effect होता है कि different reference point हम compare करते है, दो data से, इस वज़े से COVID में ऐसा कहा गया है, कि महेंगाई काफी बढ़ गई है, अभी मिन्दल्स की price भी बढ़ गई है, petrol की ताम manufacture products का, like basic metal का, इस वज़े से भी कह रहे है कि बढ़ा होगा है, फिसे retail inflation जो है, ये भी आपका 6.26% 2021 में रहा है, अब इसके implication क्या है कि अगर WPI बढ़ेगा, तो CPI बढ़ेगा, अब देखिए WPI होता क्या है, कुछ basket of goods लेते हैं, और इसमें जाहता जो है, basic item जाधा लेते है मतलब इसमें services रहे लेते हैं, और ये wholesale price पे, कुछ goods पकेट को लेते हैं, और decide करते हैं, कितना percent बढ़ा है, कि के पिछले के मुखाबले, पिछले महीने के मुखाबले, पिछले साल के मुखाबले, तो ये comparison करते हैं, wholesale price का, तो अगर wholesale price index बढ़ेगा, मतलब कि CPI भी बढ़े मॉनिटरी policy में भी आपको changes लाने से पड़ सकते हैं, हना देखना पड़ेगा कि भाई, आपकी जो macro economic policy है, उसको भी देखना पड़ेगा, उसके बाद wholesale price index की बारे में बात करते हैं, तो वही जो मैंने आपको बताया, कि ये bulk में wholesale business होता है, उसके बारे में बात करता है, तो जाएगा तो भाई, दो लिटर लेगा, ती लिटर लेगा, इसे थोड़े के 2000 लिटर लेने जाएगा, तो ये चीज़ बात होती है, अब base year याद रखिएगा, 2017 में 2011 बार रखिया गया है, तो base year अब change कर दिया गया है, अगर option में WPI के बारे में पूछे तो ये हम डाल है, है न, और इसका base year 2000 लेगा अब बारे लिया गया है, WPI में सिर्फ boots होते हैं, बस ये जाता है, इसमें services नहीं रहता है, services होता है, जो mobile का recharge कितना लग रहा है, education में कितना खर्चा लग रहा है, hospital में कितना खर्चा लग रहा है, ये सब सारी चीज़ें उसमें आ जाती है, ह ये retail level पे होता है, जिसको जो NSO है, वो release करता है, है न, और इसमें community और services दोलों को दिया जाता है, food medical care, education electronics, ठीक है, जो कि Indian consumer buy करता है अपने use के लिए, और इसके several subgroup भी हैं, जैसे beverage का अलग है, बीडी पान का अलग है, fuel का अलग है, लाइट का अलग है, अलग अलग तरीके से CPI निकलता है, और देखे CPI भी चार टाइक का होता है, एक CPI industrial worker का होता है, जो की labor ministry निकलती है, उसका labor वीरू निकलता है, एक agricultural labor के लिए होता है, एक rural labor के लिए होता है, तो rural वाला याद रखिए का department आप post होगा रहा है, ये सब निकलते हैं, ठीक है, और base year CPI का 2012 है, ठी ठीक है, और SIPs industrial worker के लिए 2016 रखा गया है, तो ये ध्यान रखिएगा, एकनी जानने की जूरत नहीं है, बस base year के इतना है, तो बस 2012 याद रखिएगा, बस बात खत्तर, अच्छा ये चीज़ भी याद रखिएगा, CPI जो है, CPI को monetary policy committee जो है, ये यूज कर दिया है, CPI के data को monetary policy बनाने के लिए, ये याद रखिएगा, RBI adopt कर लिया, CPI को, ठीक है, अब CPI versus WPI क्या है, तो WPI जो है, services को नहीं लेता है, CPI लेता है, WPI जो है, inflation को track at the producer level करता है, और CPI जो है, consumer level करता है, जनता को कितना inflation, महंगाई का दिक्तत हो रहा है, और WPI तो वो तो देखिएगा कि producer को कितना दिकत परड़ा है, customer को तुछ नहीं दिखता है, consumer को, inflation तो पाता है, inflation उसको कहते हैं, कि जब price rise हो जाए, किसी भी, goods और services की, जो कि daily common use है, तो उसको हम inflation कहते हैं, inflation जो measure करता है, average price through basket of commodity को देखके, ये सब साही चीज़ और गिनिया, एक होता है, याद रखिएगा एक core inflation होता है, और headline inflation एक होता है, तो headline inflation जो नार्मल अतना CPI balance में दिखते हैं, और core inflation में क्या होता है, कि food and fuel को हटा देते हैं, क्योगि ये बहुत volatile होता है, और इसमें कुछ गूर्सी लेते हैं, तो उसको कहते हैं, poor inflation, चीक है, तो ये आपका एक हो गया, अब आदा है कि water pollution detergent की वज़ा से काफी बढ़ गया है, है ना, detergent नहीं कि surf, आप ज्यादा जब अगर surf यूज़ करेंगे, तो water pollution का level जो है, वो बढ़ते जा रहा है, तो ऐसा आप कहा गया है कि इंडिया में, जो 2.7 kg per year एक वेक्ति डिटर्जेंट खा जाता है, मतलब कि वो consumption करता है, खाता 120 क्रोड लोग कर लिजे तो देखिये भाई कि इतना हो गया, अच्छा सबसे ज़्यादा जो है फिलिपाइन करता है और मलेसिया करता है, फिलिपाइन करता है 3.7 kg और मलेसिया करता है और जो यूएस है वापका उदस किलो उन्हार के लोग खा जाते हैं, सबसे बड़े polluter तो वही है, अच्छा मोट पर लूशन दिखिया, अब क्या होता है, वाटर परोशन काफी हर्मफुल सरस्टार्स होता है, जो कि क्या करता है, माइक्रोग्रीजम है कंटामिनेट करता है, स्ट्रीम को, रीवर को, लेग को, वोसन को, तलाफ को, नदी को, सब को भाई तो करत साथ में आपने बारेट कर दिया डिटर्जेंट का यह भी एक बहुत पॉलुशन कर रहा है अब देखें पॉइंट सोर्स होता है और यह को ता नॉन पॉइंट सोर्स यह कहते हैं कि जब प्लूटेंट्स डिस्चार्ज होता है इस स्पेस्फिक लोकेशन से इसे माल यह पाइ जैसे मालो कि आपने एक ग्लास फिक दिया पानी उसमें सरफ मिलांके और बारिस होई और वह बारिस के पानी के साथ सब जाके वह किसी रिवर या लेग में चला गया तो यह नौन पॉइंट सोर्स हो सकता है या फिर आप खेत में भी खेत से भी हो सकता है आपके है क्लास करें तो दितरेंस होता है इसमें बहुत सारे सर्फिकेंट्ट या मिक्चर अथि और यूज इकली के लिए उडिन्यू सोसोन होता है वाटर के साथ सेन और सोब Cast him अब शर्फिस टेंशन की वजिय में की वजय सर्फिस शर्टक sex करते हैं वे самतों साथ इसके जो फिर से इसके जो गेमिकल है यह क्या होता है यह अपने वॉतर बापिस में तो यह प्राइब कर जाता है तो अब वाटर तो जाता है इंडिया में हाड़ी वाटर हो गया है अब अगर आप मेंट्रोपलिटर सीटी में रहे तो फ्रेस वाटर तो सिर्फ वो पाईप वाला ही मिलेगा अब ग्राउन वाटर जाके देखिए इतना ज़्जास्टी आपको म होता है यह आपका है है हैजार्डस चेमिटल सबस्थांस है और यह बाइव एकुमेलेट हो जाता है वाटर ही होता है सब्सक्राइब कोई एक यह फिस्ट यह स्पेसीज है और यह क्या कि गलती से सब्सक्राइब करिए कि कंटेमिनेटर वाटर को यह अगर खा लेती है तो यह इसके बॉड़ी में पर्वेस कर जाता है इसके वैसे पश्री अंबर जाएंगी या इनको बीमारी हो जाएगा बहुत सारी चीजह हो सकती है इवन हुमें में भी ऐसा दिखिया गया है कि हुमें ब्रेस्ट मिल्क में ब्लड में यूरीन में यह जो नॉन इली फैनॉल है इसकी मात्रा मिली है ठीक है उसके वाद से कई हो में फॉस्पेट भी मिल जाता है यह भी सर्फ में यूज करते हैं ठीक है तो यह वाटर पॉलूशन की प्रब्लम बहुत ज़्यदा इंक्रीज हो जाती है और यह आपको मैं बता दूं यह नॉन बायोडेडरेशन सबस्टा की यूट्रिफिकेशन के वाट यह होता है कि जो एल्गी उगरा होती है उनकी मत्रा बहुत ज़्यदा बढ़ जाती है तो यह क्या करती है सारा अक्सिजन एल्गी ही खा जाते है तो मश्रियों को एल्गी ऑक्सिजन नहीं मिल पाता है तो ऑक्सिजन की कमी हो जाती है तो इ उसके वाइसे oxygen reducing substance भी है ठीक है जो जैसे उसमें मिलते हैं आपके इसर्फ में फिर से एक और है destruction of mucus और यह भाई mucus क्या होता है यह अगर आप मश्ली को पकड़े होंगे तो कभी ध्यान देजिएगा अब पकड़ेंगे तो आपके हाथ फिसल जाता है उसके उपर एक एक लेयर होती है चिपचिपी सी तो यह मश्लियों को प्रोटेक्ट करती है ठीक है बैक्टरिया और पैरेसाइट से तो अब यह सर्फ के विए से इनका यह म्यूकस है यह खतम हो जा रहा है तो इसके विए से सब्सक्राइब करने लगी तो फिर भाई पुरा फूट चैनी डिस्टेब हो जाएगा ना तो यह बात हो और कहा जा रहा है कि 15 पीपीटी से मश्लिया जो है डेथ हो जाती है तो ठीक है उसके बाद से यह काफी हैजार्डस ऑफ यूमन भी हो सकता है कैक्री जोंस बहुत सारे हाग घूल कंपॉनेटस होते हैं डिटेल्डस में जो कि एंथ्रोपोलेजनीक कंपोनेंटस हैं हर्विसयाइद पिस्टीसाइद और हेवी मॉटल कंसेट्रेशन लाह यह सब भी आपको बहुत जब्स्टर्ब करती है रेस्पिर्ट्री सिस्टम को भी यह कूरिक इनक चरथी है कि यह सब इससारी चीज़ेंगा है जैसे सब cream deut अब नेक्स्ट आता है कि बायो एकुमेलेशन और बायो मेगनिफिकेशन क्या होता है अब बायो मेगनिफिकेशन की होता है अब बायो मेगनिफिकेशन क्या होता है कि यह पूरे फूट चैन में काम करता है हैं उर वहां यहां पींहिंप टिवेक्सित क्ठी खाती है और फिज्स को कोई बड़ी थी चाहती है हुआ तो यह उसकाकि अंदर भी चला जागा अब बड़ी फिश को अगरहिस स्वाटर है तो हैं ध्यूमेंक के अंदर भी यह अउनले सफ्षार का justify है ठीङ तो यह बढ़ते जाता है यह यह याद रखिया है यह सब्सक्राइब इतना था चोटा सा पड़ा फिर इसमें बढ़के बहुत सब्सक्राइब अब बायो एक्मेलेशन में क्या होता है यह जो कंटामिनेशन का लेवल है यह टाइम के हिसाब से बढ़ता है ज्यादा खाव पहले खाई थी थोड़ा सा था दूसरा उसी स्पेसिज में बढ़ते ही जाता है अब एक और एक स्कीम आता है नेक्स्ट अपना क्रेंट इसका नाम है संकल्प से सिद्धी इसको मिसन वंधन भी क की ट्राइबल कोपरेटिव मार्केटिंग डेवलप्मेंट फेडरेशन आफ इंडिया इसका में काम है अल्टिमेट अब्जेक्टिव यह है कि सोचियो एकनॉमिक डेवलप्मेंट करिए ट्राइबल लोगों का अपने अधिवासी भाई बंदू का उनका सोचियो एकनॉमि करिए है ना आप उसको मार्केट में लाइए आप उसको इमार्केट पर डालिये इकवर्श पर डालिये ताकि उनका इंकम जो है वह वह भी बड़े असात में के बच्चे पढ़े लिखें और सोचियो एकनॉमिक डेवलप्मेंट भी इनका हो और फिर यह फिर जो मावादी आके भढ़का देते हैं वो सब यह लोग करना छोड़के अपने काम में भी जी हो जाएं अब यह पूछता है कि भाई संकल्प सुद्धी है क्या है संकल्प सुद्धी एक इनिसियेटीव है जो कि मिसन वंधन के अंदर आता है और इसको सेंट्रल गौर्णमेंट ने इंट्र मरजन मतल्ब 11 मिलागे और काफी सारी выглядит को लिए कि ताकि ट्राइक्वल मोडत करना चक्रोणके शाइक है मनिसर के इसन के तहट सेवर्रल वंधन विकास केंद्र बनाएं जोंधन वहां पर सीखाया जाएगा कि कैसे तुम आपने इनहेंज कर सकते हो इनव उसके पाद से हाट बजार क्यों दिखा जाएगा मिनी ट्राइब ट्रीफुड यूनिट्स बनाई जाएगी जैसे ट्राइबल फूडस भी काफी फिमस होते हैं वहां पर इंडिया के बेस्ट जो ट्राइबल प्रोडक्ट है उनको रखा जाए तो बहुत उसकी डिमांड भी पढ़ेगी है ना अब माली जे कोई अगर सीपी नहीं जा पाता है तो वह एमेजन पे डाल दिया तो अब इमेजन के प्लेटफर्म पे वह सीधे डाले का ट्राइबल हाट तो सारी प्रोडक्ट आ जाएंगी तो वहां से भी पर्चेज कर सकता है और इन सब चीजी के ट्रीफट जो है ट्राइफट है जो इंप्लेमेंटिंग से बहुत सारे प्रोग्राम को इंप्लेमेंट करता ह जैसे MSP वहरा को देखना ठीक है MSP को यह जो ट्राइबल प्रोडटक्स है उसको मेकनिजम वह प्रोवाइड करता है ठीक है फिर ट्रैफट ऑसो इंजक्ट करता है तीन हजार क्रोड रूपए को ट्राइबल एकनोमी इंजेक्ट किया है वंधन ट्राइबल स्टार्टप के लिए इसने काफी मदद करी है ठीक है यह साथ ट्राइफट का रोल हो गया ट्राइफट का रोल और भी बहुत सार इनिसेटीव में है जैसे वंधन विकास योजना यह यह पोट्थ टार्गेर्ट मैंेश हो गया सब्सक्राइबल के लिए इसने ट्राइबल प्रेस्ट गंतव है यह वनधन के इंदर को एकनोमें सीव प्रेंगेट का सेटीव है है भाकी आप देख लीजेगा एक ट्रीफुद श्कीम है इसमें ट्रीफुद फॉर्क बनाया गया है इसने प्रोसेस फूर्च जो है फॉम माइनस फॉरेस्ट प्रोडूस से बनाया जाएगा ठीक है उसके वादसे बीलेज ओर डिजितल कनेक्ट इनिशिय वह लांच किया गय अब जो एक और next अपना topic आता है इसका नाम है new solar projects जो की NTPC लगा रही है अब आप सब को NTPC के बारे में तो पता ही होगा तो ये news में क्यों हो रहा है क्योंकि recently जो national thermal power cooperation limited है renewable energy limited उसने एक memorandum of MAU sign किया है Ladakh UT से कि वो country का पहला green hydrogen mobile project वहाँ पे launch करें तो ये बहुत important है ठीक है लदाख जो है यहाँ पे हम पहला जो green hydrogen mobility project इसको launch करने वाले हैं ठीक है और ये इसको करेगा कौन तो याद रहेगा NTPC करेगा ठीक है NTPC ने NTPC के और भी कुछ achievement है जैसे उसने solar park run of cash गुजरात में उसने setup किया है ठीक है वहाँ it will also generate green hydrogen as a commercial scale under ultra mega renewable energy power parks के scheme के ताहल अब ये hydrogen produce होता है renewable resources से ठीक है तो उसको हम green hydrogen कहते है अगर renewable sources से अगर hydrogen produce है तो उसको हम क्या कहेंगे green hydrogen कहेंगे जो कि जो जिसमें greenhouse gas effect ना के परापर है ठीक है अब ये ultra mega renewable energy power park scheme क्या है ये इस scheme है जो develop की है इस park को जो existing solar park scheme के ताहल है और ये scheme जो है ministry of new and renewable energy के ताहत 2014 में आये था solar park scheme में आये था इसमें number of solar park बना था across the India ये चीज़ था इसका objective ये है कि provide करो land upfront to project मतलब आप तो land को provide करो ताकि project लगा सके facilitate कर सके transmission को infrastructure creates कर सके renewable energy की जो कि based हो power parks ठीक है और solar wind hybrid ये सब लगा सके ठीक है अब में अपने प्यातने की ये green hydrogen mobility project क्या है तो ये एंटी PC REL इसको प्लान किया है कि पांस hydrogen बस ये बात करेगा ठीक है और श्रेटिंग अप करेगा solar plant का और green hydrogen generate करेगा ले में ये इसका है और ले इसके वैसे पहला city बनेगा country का जो implement करेगा green hydrogen based mobility project को और इससे zero emission mobility होगी एक true sense में और ये प्रधान मंत्री का carbon neutral जो प्रधान मंत्री जी है उनका वीजन जो है कि carbon neutral करना लदाग को ये भी उनका सपना सकार होगा ठीक है the dreams become true it will help लदाग to develop a carbon free economy carbon free economy बड़ करेगा इंडिया का जो largest आपका याद रखिएगा solar पार कहा है तो run of cash में जो कि खेवाला गुजरात में जिसको mtpc ही लगाई तो यह याद रखिएगा अब कश के बारे मजा दे तो यह ठीक है कश्च जो आपका largest salt dessert है country में ठीक है और अच्छ दो रण अफक तो है एक ग्रेट रण है और एक लीटल रण है इसका भी देख लिएगा तौर इस के साथ से और भी अपना कुछ टार्गेट है कि नेशनल सोलर मिशन है अपना ठीक है उसके बाद से जो हमना नेशनल एक्षन प्लाल है क्लाइमेट चेंज कहा कि हम हंड़ेड गीगावाट भी रिनोबल एनरजी से 2022 तक कर लेंगे फिर से इंडिया ने उसका भी आइनडिसी टार्गेट है कि 40% हम इलेक्रिक पाउर जो इस्टॉल करेंगे जो कि नॉन फॉसिल से करेंगे जो कि रेडियूस करेगा एमिशन को और जीडिपिक का 32 to 33 to 35% 2005 लेबल से 2030 तर तो यह हमने अपना टार्गेट रखा है क्याद रखिएगा उसके वाद से हमने इंट्रेशनल सोलर एलाइंस भी लंज किया था फ किस कोई भी नहर के उपर आप पूरा सोलर प्रेट लागा दो है ना इस तरह की चीज़े फिर से वन सॉन वन वर्ल्ड वन ग्रीट की हमने भी बात कही है ठीक है तो इस तरह की बात कर रहे है अब एंटीपिसी के बारे बात करें तो यह एक PSU है जो कि Ministry of Power के अंडर आता है और यह NTPC REL है यह 100% सब्सेटरी है NTPC का यह इंडिया का लाज़ेस्ट एनरजी कॉंगलूमरेट है NTPC ठीक है जो कि 1975 में आया था एसलेरेट कर रहा था पावर डेवलेप्मेंट इंडिया को ठीक है यह सब सारी चीज़े है NTPC के बारे में और यह यहाद रखेगा एक मह महारतना कंपनी हो जाता है तो वह कुछ ऐसे डिसिजन है कंपनी खुद ले सकती है उसको बारबा सरकार के पास नहीं जाना पड़ेगा उसके बाद नेक्स्ट एक न्यूज आता है अभी अपने जो फॉरें निश्टर है एस जैसंकर की वह काफी घूम घाम रहे हैं तो गय के त्वन का जो कि जॉर्जिया की थी तो इंडिया ने गिफ्ट किया है उस रेलिक्स के जो कि 17th century में जो सेंट की थी जॉर्जियन गवर्मेंट को और यह पहली बार मतब ऐसा गिफ्ट किया गया है और यह इंडिया एक्स्टरनल मिनिस्टर जब विजिट किया है वहाँ प कंट्री है अभी हम मैप के लोकेशन में देखेंगे जॉर्जिया का रहा है अभी क्वीन किटवां थे इनको कहा जाता है कि यह रानी थी और इनको जो सिराज था अभी इरान है उनको फोर्स किया कि आप इसलाम करो लेकिन वो नहीं का उनबूर्ट की तो फिर उनको मार दि धाए था इसको यह सब देख लीएगा कोछ ज्याद उंप्रेंट नहीं है बस इतने याद रखेगा लिए को इंडिया और जर जर्जी म LIKE रोडेशन 25 जहें कि जो इंडेंडिया का पंच्तंत्र रहे जर्जियन के सब बढ़ाने के लिए जर्जिया भी अप्लाई कर रखा है अपने आपको यूर्पियन उनियन में ठीक है और यह कैकोस जो रीजन है मौंटेन रीजन उसके अंदर आता है ठीक है तो बस यह पॉलिटिकल सिनिफिकेंस है जर्जिया का अब यह देखिए कॉकस जो है एक अच्छा माउं केकस में जो सबसे हाइस्ट पिक है वह आपकी मौंटेल बूस तो यह भी याद रखिएगा यह इस्टन पार्ट है जर्जिया की बात करते हैं तो यह रहा जर्जिया और यहां पर है रसिया की इन किन कंट्री से नेवरिंग है तो रसिया है टर्की है और मेर पर अजर्बाइजान योजिया है तो यह याद रहेखिएगा यह सब सारी चीजिए यह सब आपकी कंट्रीज है तो अगर के जर्धवाइजान तो आसे रसिया ए सै अर्मेनिया। ड्रुक्त रसितिक कि रातह तो तारा जी भी बिना सकते हैं टीया और ये अट गदर मुभी का सबसे तो प्सक्ष्ट यही लग रहा है तारा बर्सकед वह नाम को बैब बन को इसलियो है तो इसे के साथ अगर कोई प्रणी मारी है या फिर issues है वायस को लेके या फिर समझाने के वे को लेके तो आप comment प्लीज करिएगा और ज़्याज ज़्यादा वीडियो को like and subscribe जरूर करिएगा और share करिएगा अपने दोस्तों के बीच में तो thanks for watching the video दोस्तों जै हिंद जै भारत